ठीक है, एक बार फिर से आप सभी का मिस्टर व्यास के अंदर स्वागत है। एक सबसे बड़ा सवाल, मैं कंटेंट कैसे लिखूं कि किसी पर्टिकुलर कीवर्ड पे रैंक कर जाऊँ? मैं कुछ ऐसा कंटेंट कैसे क्रिएट करूँ जो Google की नजर में यूनिक है, जिस पे मुझे ज्यादा से ज्यादा क्लिक्स आए और जो मेरी साइट का सबसे पावरफुल कंटेंट हो। अगर आप भी ऐसा कोई इंफॉर्मेटिव कंटेंट आपकी साइट पे प्रोड्यूस करने जा रहे हैं जिससे आपकी एक्सपेक्टेशन है कि वो आपकी साइट पे मैक्सिमम ट्रैफिक लेके आए, तो ये वीडियो आपके लिए है। जैसा कि हमने रिसेंटली कीवर्ड रिसर्च की एक सीरीज चालू की थी, उसको अगर आपने नहीं देखा, पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सबने बहुत ही ज्यादा कमेंट किए कि मैं एक नई सीरीज content writing पे चालू करूं। ये उसका फर्स्ट सेशन है। फ्यूचर में हम अलग-अलग टाइप के कंटेंट को कैसे क्रिएट करें उस पर भी लाने वाले हैं, तो मेक श्योर कीजिएगा आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर की नोटिफिकेशन अपडेट आपको मिस ना रहे। और इस वीडियो के अंत तक रहिएगा, बिकॉज कोई भी छोटी से छोटी चीज आपको मिस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहां पे मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा कि कैसे एडिटर के अंदर जाकर के आप किसी कंटेंट को प्रोड्यूस कर सकते हैं जो एक इंफॉर्मेटिव कंटेंट है। ओके, प्रोडक्ट रिव्यू वाला हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। सो गाइस, मेरा नाम है Kirtish Vyas, I am the founder of Supreme Campus and Blogging. और इस चैनल पे हम ब्लॉगिंग, affiliate मार्केटिंग और यूट्यूब से related premium learning free of cost में शेयर करते हैं। सिर्फ आपको एक मिनिमम कॉस्ट पे करनी है, वो है लाइक, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब। विदाउट वेस्टिंग टाइम चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और शुरुआत करते हैं। हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। सबसे पहली चीज, ये जो हमने रिसेंटली कीवर्ड रिसर्च की पूरी की पूरी एडवांस कीवर्ड रिसर्च पे मैंने 3 से 4 Videos अपलोड किए और मोर देन 26 टेक्निक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, जो जरूर जाकर के देखिए। और आप सभी के डिमांड पे आज हो चुका है सुप्रीम कैंपस का ऑफिशियल लॉन्च, मतलब आप यहां पर अभी एनरोल कर सकते हैं ब्लॉगिंग के कोर्सेज, affiliate मार्केटिंग के कोर्सेज। सिंपली साइट पे आइए, you can get an access. और क्या एग्जैक्टली आपको इसके अंदर सिखाया जाएगा, आप स्क्रॉल डाउन करके यहां से करिकुलम देख सकते हैं। अदरवाइज इस पेज पे आने के बाद आप जरूर जाके वो 10 मिनट का वीडियो देखिए जो कोर्स में आप एनरोल करना चाहते हैं। बाकी इस पे डिटेल में फ्यूचर में, अ, डेफिनेटली इसके बाद में एक वीडियो बनाऊंगा। तो अभी बात करते हैं एग्जैक्टली किस तरीके से आपको कीवर्ड रिसर्च करना है और कीवर्ड रिसर्च करने के बाद कैसे कंटेंट लिखना है। तो हमने जो पिछला एडवांस कीवर्ड रिसर्च का पार्ट 3 था, जहां पे हमने कीवर्ड निकाला था, कीवर्ड क्या था? साउंड प्रूफ बेसमेंट सीलिंग। अगर आपने नहीं देखा फटाफट से जाके देखिए ये वाला वीडियो, और मैंने एक एग्जांपल दिया था कि हम इस पे एक कंटेंट लिखेंगे। तो साउंड प्रूफ बेसमेंट सीलिंग, तो सबसे पहली शुरुआत जब आपको एक कीवर्ड मिल जाता है, उसकी सबसे पहली शुरुआत होती है आपको Google से डाल करके यह देखना है कि उसका इंटेंट क्या है। इंटेंट का मतलब 3 तरीके हो सकते हैं, या तो वो इंफॉर्मेटिव कंटेंट हो सकता है, या फिर वो नेविगेशनल हो सकता है, या वो ट्रांजैक्शनल हो सकता है। और ये सारी जर्नी अगर आप ऑलरेडी सुप्रीम कैंपस के स्टूडेंट्स हो तो वहां पे मैं डिटेल में डिस्कस किया, बट यहां पे मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूं। ओके, तो हमें क्या करना है, जैसे आपके पास कीवर्ड मिलेगा तो आपका कीवर्ड रैंक करेगा not based on the content but based on the intent. और इसकी शुरुआत होती है आपके टाइटल से। मतलब आपको सबसे पहले यह देखना होगा कि आपका कीवर्ड पे आपको टाइटल क्या डिजाइन करना हो। टाइटल को देखने से पहले आपको यह समझना होगा कि Google उस कीवर्ड पे क्या-क्या रैंक कर रहा है। रेडी?
तो सबसे पहले आपको कीवर्ड यहाँ पे डालना है। तो मान लो कि यहाँ पे ये कीवर्ड था जो मैंने इंसर्ट किया, जो हमने पिछले वाले एक सेशन के अंदर से फाइंड आउट किया, राइट। जैसे मैं उस कीवर्ड को यहाँ पे सर्च करता हूं तो सबसे पहले आपको देखना है कि यहाँ पर किस टाइप का कंटेंट रैंक हो रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख रहे हैं three ways to make your basement sound proof. Next one is आप स्क्रॉल डाउन करेंगे nine cheapest ways, how to sound proof, how to best way और how to sound proof the best way. तो एक छोटा सा ब्रॉडर ओवरव्यू आपको मिल रहा है। ये जो भी है ये एक इंफॉर्मेटिव कंटेंट है जहां पर लोगों को सिखाया जा रहा है हाउ टू, कैसे करना है। ऐसा नहीं कि आप यहां पे ये लिख ले कि best sound proof basement ceiling और आप सीलिंग बेचना चालू कर दे। ये कीवर्ड है साउंड प्रूफ बेसमेंट सीलिंग के बारे में, बट जो Google इसके लिए रैंक कर रहा है वो कर रहा है वेज हाउ टू, कैसे साउंड प्रूफ सीलिंग की जाए, ना कि क्या साउंड प्रूफ सीलिंग बेची जाए, राइट। तो यहां पर सबसे पहली शुरुआत होती है और आप में से बहुत सारे लोग यहीं पे फंस जाते हैं। आपको कीवर्ड मिलता है, आप आपके हिसाब से जो सही भी लगता है वो आपका चिपका देते हैं, राइट। तो ये सबसे पहले आपको फोकस करना है, राइट। इसके बाद आपको क्या करना है, आपका जो भी वर्डप्रेस एडिटर है उसके अंदर जाना है। तो एग्जाम्पल के लिए मेरी जो साइट है ये है साउंड प्रूफ आइडिया डॉट कॉम। मैं उसमें जैसे लॉगिन करता हूं और मेरी जो साइट है गाइस वो होस्टेड है Hostinger के अंदर। सो अगर आप चाहे तो ये स्पेशल लिंक से जाकर के इसको परचेस कर सकते हैं। एडिशनल एक कूपन कोड यूज कीजिए MR VYAS, आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। और ब्लॉगिंग हाउस डॉट कॉम में आने के बाद यहां पर आकर के आप तीन सौ डॉलर से ज्यादा का Bonus क्लेम कर सकते हैं, इंक्लूडिंग प्रीमियम थीम। और ज्यादा जानकारी के लिए आप डेफिनेटली यहां पे आए, आपको समरी मिल जाएगी। तो मैंने जैसे मेरे होस्टिंग अकाउंट को लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद मैं मेरे डैशबोर्ड के अंदर आया और यहां पर मैंने एक नया पोस्ट क्रिएट किया। तो ये मेरा एक वर्डप्रेस का एडमिन डैशबोर्ड है, राइट। यहां पर सबसे पहले शुरुआत करनी है आपको title से। तो हमारा कीवर्ड आपको चेप देना है, राइट राइट। तो सबसे पहले हमें हमारा जो कीवर्ड है जिसपे हमें कंटेंट लिखना है, पहला तो ये कीवर्ड देख लो और इसके बाद ये ढूंढो कि इस पे क्या बेस्ट title बना सकते हो। रिमेंबर, जब भी आप title बनाते हो उससे डिपेंड करता है कि आपको क्लिक्स आएंगे या नहीं आएंगे। तो इंप्रेशंस आपको आ सकते हैं अगर आप टॉप टेन में पहुंच गए, लेकिन आपको क्लिक्स आएंगे या नहीं आएंगे डिपेंड करता है आपका title कितना अट्रैक्टिव है, किस पे ज्यादा क्लिक्स आते हैं। तो अनदर स्टेप ये होगा, जब मैं इस कीवर्ड को सर्च करता हूं तो मुझे यहां पे दिखता है थ्री वेज पहले रैंक कर रहा है, फिर मैं देखूंगा nine cheapest ways second number पे कर रहा है, तीसरे में हाउ टू हाउ टू कर रहा है, फिर नीचे बेस्ट वेज कर रहा है। तो मुझे एक समझ, समझ, चीज समझ में आ गई कि यहां पर मुझे अगर क्लिक्स लाने हैं, ज्यादा लोग उस पर क्लिक कर रहे हैं जहां पर कोई नंबर मेंशन है और जहां पर वेज नाम का एक कीवर्ड यूज हुआ है। गॉट इट? तो हमें क्या करना है, हमारा ये जो है उसको आपको जाना है आपके वर्डप्रेस के एडिटर के अंदर और यहां पर आने के बाद आपको सबसे पहले आपका कीवर्ड पेस्ट करना है, ओके। और यहां पर साउंड प्रूफ बेसमेंट सीलिंग के नाम से आपको यहां पर नंबर ऑफ वेज क्रिएट करना है जिससे आप किसी बेसमेंट की सीलिंग को साउंड प्रूफ कर सकते हैं। तो मान लो कि मैं यहां पर लिखता हूं सेवन वेज, ओके, एग्जांपल के लिए यहां पर seven ways to sound proof basement ceiling, ये होगी बिगनिंग। तो यहां पर होगा आपका title का डिसाइडिंग फैक्टर। इसके बाद कुछ एडिशनल कीवर्ड आपको ऐड करना है आपके title में।
आपको यह देखना है कि बेसमेंट सीलिंग को साउंड प्रूफ तो करना है, मतलब आपकी जो घर के अंदर बेसमेंट है उसको साउंड प्रूफ करना है, लेकिन बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। आप इंसुलेशन लगा सकते हैं, आप ड्राईवॉल लगा सकते हैं। तो आपको Google को पूछना है कि भाई इसमें क्या-क्या पॉसिबिलिटीज है। तो आप सिंपली इसको क्लिक करो और आपको यहाँ पे बहुत सारा आइडियाज मिल रहे हैं। Cheapest ways sound proof ceiling without dry wall, with dry wall, tiles, ideas, cheap and open, right. तो मैं यहां पर एक समझ में आ रहा है कि विदाउट ड्राई वॉल के नाम से पहला सजेशन मेरे को आ रहा है। मैं जैसे इसको क्लिक करूंगा आपको यहां पे दिख रहा है वीडियो, इसके बाद ये content है, मतलब यहां पे रैंक कर रहा है, बराबर सेम वेबसाइट्स रैंक कर रही है। तो मैं यहां पे क्या करूंगा, एक तरीके से यहां पे लिखूंगा without dry wall, okay, seven ways to sound proof ceiling, seven cheapest way में लिख दूंगा यहां पे, राइट, क्योंकि मुझे लगा कि ये कीवर्ड पे सबसे ज्यादा सजेशंस आए मेरे को। तो seven cheapest ways to sound proof basement ceiling without dry wall ideas, okay. तो वो हमने दो तीन चार जो भी सजेशंस में कीवर्ड आ रहे थे वो सारे कवर्ड करिए और आपका content, आपका title मल्टीपल क्वेरीज के लिए एप्लीकेबल हो गया। तो ये title का डिजाइन होता है वो बहुत क्रिटिकल होता है। उससे Google को समझ में आता है कि आपकी साइट किस कैटेगरी में आपने content लिखा है। उससे एक क्लिक जो भी बंदा सर्च करता है वो मोस्ट ऑफ द टाइम्स इस क्वेरी को ढूंढ रहा है, तभी हमें सजेशंस में है। तो ये आपको ब्रेनस्टॉर्म करना होगा। ओके, मैं इस पर डिटेल नहीं जाऊंगा, but you got the idea, right, कैसे title डिजाइन करना है, क्योंकि title सबसे ज्यादा की है। आपका content रैंक भी कर जाए, क्लिक्स नहीं आएंगे तो क्या करोगे, राइट। हमने title लिखा और इसको आपको सेव करना है, ड्राफ्ट। ये पहला स्टेप खत्म हो गया। रिमेंबर, Google जब भी आपकी साइट पे आएगा सबसे पहले यूआरएल को रीड करेगा, देन वो आएगा title पे। तो सेकंड स्टेप में हमें जाना है यूआरएल। तो यूआरएल के लिए हम कहां पे क्लिक करेंगे, यहां पे जाना है और यहां पर जाने के बाद आपको परमालिंक का ऑप्शन आएगा और यहां पर आपको एग्जैक्टली कीवर्ड टाइप करना है जिसके लिए आप रैंक करना चाहते हैं, राइट। तो यहां पर यह मैंने लिख लिया, ओके। बेस्ट और cheapest ways to sound proof basement ceiling, उसके अंदर ये जो वर्ड होता है, राइट, इनको बोला जाता है स्टॉप वर्ड। अगर इनको नहीं भी यूज करेंगे दैट्स फाइन, ओके। तो टू है, ए है, एन है, द है, फोर है, ऐसे कीवर्ड को आप रिमूव कर सकते हैं। Google वैसा भी इनको कंसीडर नहीं करता है इन द परमालिंक। एनीवेज ये एसईओ का पार्ट नहीं है। तो हमारा title का यूआरएल बन चुका है best ways cheapest ways sound proof basement ceiling, जिसमें हमारा कीवर्ड है, चीपेस्ट का कीवर्ड है, वेज का कीवर्ड और साउंड प्रूफ बेसमेंट सीलिंग भी है यहाँ पे, राइट। ये करने के बाद आपको सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करना है। अगर अभी तक आप वीडियो पे बने हुए हैं, सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये प्रीमियम लर्निंग मुझे तभी देने का मजा आता है जब आप जिस तरीके से मेरे पुराने Videos पे आपने लाइक्स, कमेंट्स और व्यूज दिए, मुझे लगा कि आपको इसकी ज्यादा नीड है और मैं ऐसे content लाऊंगा। तो नेक्स्ट आएगा नहीं आएगा डिपेंड करेगा इस वीडियो पे क्या रिस्पॉन्स है, ओके। जरूर करें, लेंदी होगा लेकिन पूरा डिटेल होगा ये वीडियो, ओके। यहां पर आगे अभी अभी बात आती है सबसे पहले बिगनिंग कि अभी हमें लिखना क्या है, और ये बहुत ही डिसाइडिंग फैक्टर है क्योंकि यूजर आएगा सबसे पहले ऊपर पड़ेगा और उससे उसको पता लग जाएगा कि आप इस एरिया में एक्सपीरियंस्ड है या नहीं है। Google आएगा, कीवर्ड को अंडरस्टैंड करेगा, ये समझ जाएगा कि आपको इस एरिया में कुछ नॉलेज है या नहीं है। तो ये बहुत ही क्रिटिकल है। मैं क्विकली यहां पे कुछ पैराग्राफ्स लिखता हूं, एक और दो पैराग्राफ्स, ओके। आइडियली अगर आप चाहें तो साउंड प्रूफ आइडिया पे एक एग्जांपल ले सकते हैं मैं कैसा लिखता हूं, बट मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा।
बट यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, अगर साउंड प्रूफिंग के लिए आता है तो मुझे यूजर को पहले ये फील करवाना है कि मैंने प्रॉब्लम फेस की और ये आइडियाज मैंने इसलिए डिस्कवर किए और मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बेसिक चीज, राइट? तभी तो उसको एक रियल टाइम फील आएगा। तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, मैं यहाँ पे सिंपली एक चीज लिख सकता हूँ, when, when I started using basement as my home office, I found real trouble cancelling noise coming from upstairs, right? देखो मैंने कुछ नहीं सोचा, मैंने डायरेक्टली लिखा कि जब मैंने मेरा बेसमेंट को होम ऑफिस बनाया तो उस टाइम मुझे एक रियल प्रॉब्लम फाइंड आउट हुई और वो थी कैसे मैं नॉइस को कैंसिल करूँ जो मेरे अपस्टेयर्स आ रही है, मतलब मेरे घर के अंदर। So the noise from footsteps and impact noise coming from objects were annoying, and after a lot of hassle I decided to soundproof basement ceiling and hopefully you experience too, right? यहां पर मैंने बहुत ही स्मार्टली कीवर्ड को ऐड किया कि जो नॉइस ऊपर से आ रही थी, कैसे फुटस्टेप, कुछ लोग चल रहे हैं या फिर इंपैक्ट नॉइस, कोई ऑब्जेक्ट है जो सीलिंग पे गिर रहा था, वहाँ से जो नॉइस आ रही थी बहुत ज्यादा अनोइंग थी। और जैसे ही वो अनोइंग थी तो मैंने बहुत सारे हैसल करने के बाद ये डिसाइड किया, मतलब बहुत सारे ट्रबल आने के बाद ये डिसाइड किया कि मैं मेरी बेसमेंट की सीलिंग को साउंड प्रूफ करूँगा। Okay, sound proof the basement ceiling. तो यहाँ पर मैंने स्मार्टली कीवर्ड को ऐड किया, sound proof the basement ceiling, sound proof basement ceiling, right? तो इस तरीके से आपको कुछ ऐसा डेटा फीड करना जिससे कीवर्ड मर्ज हो गया, लगा भी नहीं और आपने प्रॉपरली आपका मैसेज दे दिया। तो यहाँ से यूजर को लगेगा हाँ यार मेरे को भी प्रॉब्लम आ रही है, राइट, मेरे को भी ऐसा नॉइस सुनाई दे रहा है तो मुझे भी इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहिए, राइट। तो देन आफ्टर वो और कंटेंट को रीड करेगा। तो इनिशियली 2 टू 3 पैराग्राफ्स आपके लिए बहुत ही क्रिटिकल होंगे। इसके बाद हमेशा आपको यहां पर क्या देना है, बेसिकली, अ, अ, यहां पर आपको कुछ केस स्टडीज देना है, right. According to study done from these organization, okay, यहां पे जो भी ऑर्गेनाइजेशन आपको वो लिंक निकालना है वो मैं आपको यहां पे डिटेल में नहीं बताऊँगा। We found that problem can be solve according to this organization. We found that we found that more than 70% people are facing same issue in their basement. तो यहाँ से आप एक ऑथेंटिक सोर्स को लिंक करते हैं कि इनके अकॉर्डिंगली मैंने ये निकाला और इससे मुझे प्रॉब्लम को फिक्स करना है, इतने परसेंट लोग इसको फेस कर रहे हैं। वो ऑर्गेनाइजेशन क्या है वो मैं, अगर आप पुराने वीडियो को फॉलो करते हैं तो आपको पता लग जाएगा कि आइडियली आपको ऐसा कुछ सर्च करना है कि साउंड प्रूफिंग के नाम से आपको स्टैट्स मिल जाएगा। तो ऐसे किसी भी ऑथेंटिक सोर्स को आपको डू फॉलो बैक लिंक देना है तो आपका कंटेंट एक आप जो भी कुछ दे रहे हैं तो Google को कोई तो जस्टिफिकेशन होना चाहिए ना कि ये कहां से आ रहा है सोर्स, तो ये आपकी साइट पे एक वैल्यू एडिशन करेगा और उसको डू फॉलो बैकलिंक देना। ओके, तो इसके बाद में मुझे पता लगा कि 70% से ज्यादा लोग भी इसकी प्रॉब्लम को फेस करते हैं। That's why I did sound proofing of basement ceiling without drywall, and here I am going to share more than 7 ideas which I found myself while doing soundproofing. ये लो, हो गया आपका, राइट? कि इससे मैंने खुद रिसर्च किया और मैंने बहुत सारे तरीके निकाला और मैंने मेरे विदाउट ड्राईवॉल के साथ में मेरे वॉल को साउंड प्रूफ कर दिया। लेकिन जब मैं कर रहा था तो ऐसे बहुत सारे आइडियाज मेरे दिमाग में आए जिन पे मैंने रिसर्च किया, तो वो सारे आइडियाज मैं आपको शेयर करूंगा ताकि आपको अलग से ढूंढने की जरूरत ना पड़े। This is what call the beginning, okay. इसको और मैं रिफाइन कर सकता हूँ, ये लाइव क्लासेस है तो ultimately I don't have a time, लेकिन मैं इसको पैराग्राफ को वापस गो थ्रू करके इसमें कुछ और चेंजेस करूंगा, उसको लगेगा कि भाई ये रियल टाइम एक्सपीरियंस है। और ये आपका हो गया पहला पैराग्राफ। उसको प्रीव्यू में जाकर के आप देखेंगे, आपको दिखाई देगा कि कितना वैल्यूएबल ये कंटेंट। आप इसको रीड कीजिए, you will find the importance of this, okay. और इसके बाद में आपकी शुरुआत हो जाती है आइडियाज की, राइट। और यहां पर आप, आप, आप आपके कीवर्ड को लिख सकते हैं, ओके। तो helpful 7 ways you can try to soundproof basement ceiling, ये आपका हो गया S2 टैग, मतलब एक हेडर हो गया आपका। यहां पे आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, देन आप पैराग्राफ की बजाय इसको यहां पर हेडिंग बना करके इसकी हेडिंग को S2 बना दिया। और यहां से आप थोड़ा सा एक दो पैराग्राफ और लिखो और इसके बाद आप वो 7 से 9 वेज को ढूंढ लो। और वो ढूंढने कैसे हैं, या तो आप एग्जिस्टिंग वेबसाइट्स में से कुछ कंसेंसस मैकेनिज्म होता है, राइट। अगर आपको नहीं पता तो एक कंसेंसस मैकेनिज्म होता है कि ऑलरेडी टॉप 10 वेबसाइट्स क्या है, उसके कौन कौन से तीन चार तीन चार टॉपिक्स हैं जो सबने कवर कर रखे हैं, उनको आपको एक और दो को डेफिनेटली इंक्लूड करना और आपकी लैंग्वेज में प्रोड्यूस करना है। दूसरा, आप Google के अंदर आए, विदाउट ड्राईवॉल के नाम से आपने सर्च किया पहले सीलिंग, फिर यहां पर देखो विथ टाइल्स, और दूसरा ऑप्शन सीलिंग इंसुलेशन। तो आप यहां पर हाउ टू टाइप करें आगे की तरफ और आपको अलग-अलग आइडियाज मिलेंगे। How to sound proof basement ceiling, और यहां पर आपको मिलेंगे how to sound proof basement ceiling, और इसके बाद आप यहां पर टाइप करें विथ, राइट, तो विथ ड्रॉप सीलिंग हो गया आपका, विदाउट ड्राईवॉल हो गया, और क्या आपको एग्जैक्टली करना चाहिए। तो आप इस तरीके से 8 और 9 इनके आइडियाज को आप पुल कर सकते हैं। यहां पर बेसमेंट सीलिंग को कैसे करना है, आपने एक तरीका ड्राईवॉल खुद इंप्लीमेंट किया, आप उसको कवर करें। बाकी दूसरे तरीके with the help of tiles कैसे हो सकता है, with the help of insulation कैसे हो सकता है, तो वो आप सील और गैप्स को कैसे फिल करना, तो मतलब आपको 9 तरीके से उसको साउंड प्रूफ करना, तो आप अलग-अलग तरीके से उनके बता सकते हैं, राइट, कि भाई पहले गैप फिल कर दो, दूसरे वाले में आप ड्राईवॉल लगा दो, तीसरे वाले के अंदर इंसुलेशन लगा दो। तो वो आपका जो भी नीश है, जो कैटेगरी, आपको ऐसा फाइंड आउट करना है। गॉट इट? तो कुछ इस तरीके से आपको पूरा कंटेंट फुलफिल करना है। आपके इस तरीके से कुछ 7 और 9 तरीके से, यहां पे नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9, इस तरीके से आपके बहुत सारे कीवर्ड के आइडियाज आप यहां पर इंसर्ट करेंगे, वो सारा कवर करता है, वो आपका कंटेंट ऑलरेडी 2000 वर्ड हो जाता है।
इसके बाद यहाँ पर आपको एक कंक्लूजन देना है कि इसमें से कौन सा बेस्ट तरीका है और या कौन सा ऐसा मेजर एरिया है जहाँ पर आपको फोकस करना चाहिए। और लास्ट बट नॉट लीस्ट आपको यहाँ पर एफएक्यूज ऐड करना है। और वो कहाँ से मिलेंगे? यहाँ पर आपको Google में जाना और सिंपली वही कीवर्ड आपको सर्च करना है वहाँ पे, जो भी आपका है sound proof basement ceiling with dry wall. Scroll करना है, स्क्रॉल करते आपको सबसे बॉटम में आना है और ये जो कीवर्ड है यूजिंग एक्सपोज्ड जॉइस्ट सीलिंग या फिर चीपेस्ट वेज या फिर कुछ ऐसे अपस्टेयर को कैसे करना है और किस टाइप का इंसुलेशन आपको यूज करना है, ऐसे तीन से चार एफएक्यूज आपको ऐड करना है, आपका परफेक्ट एसईओ फ्रेंडली कंटेंट हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं साउंड प्रूफ आइडिया पे जाऊँ, हर कंटेंट के नीचे आपको एफएक्यू का सेशन दिखाई देगा, राइट। और वो जो एफएक्यू है, जैसे एग्जांपल के लिए मैं इसको ओपन करता हूं, राइट, और इस वाले कंटेंट को जैसे मैं ओपन करूंगा और इसको जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करूंगा, यू विल फाइंड हियर कि at the end every single content पे मैं कुछ एफएक्यूज ढूंढता हूं, वो ऐड करता हूं एट द एंड, ये दिख रहा है। और ये कुछ समरी टाइप की चीजें रहती है कि आपने क्वेश्चन, उसका आंसर, क्वेश्चन और उसका आंसर, तो इन कीवर्ड के लिए भी आपका कंटेंट एफएक्यू के अंदर रैंक करने लग जाता है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं इसको सर्च करूंगा Google के अंदर इस कंटेंट को, तो यू विल डेफिनेटली फाइंड कि मेरा कंटेंट सिर्फ यूआरएल रैंक नहीं करता है, कॉलम और ये वाला, तो यहाँ पे देख सकते हैं not only that blue link URL, बल्कि ये दो एफएक्यूज भी है जो रैंक कर रहे हैं, तो यहां से मुझे ज्यादा रैंकिंग के चांसेस हैं। तो गाइस ऐसा लिखा जाता है कि इंफॉर्मेटिव कंटेंट की बिगिनिंग टाइटल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, परमानेंट आपका इंपॉर्टेंट है, बाकी रैंक मैथ के थ्रू आप कैसे ऑप्टिमाइज करेंगे वो डेफिनेटली मैं इस वीडियो में डिटेल में नहीं जाऊंगा, हमने इस पे ऑलरेडी content writing के Videos बना के रखे हैं, आप उसको जरूर देख सकते हैं। But you got the crisp, right, कैसे कंटेंट की बिगिनिंग की जाती है, कैसे टाइटल निकाला जाता है और कैसे यूआरएल एक बनाया जाता है। बाकी अंदर का डेटा आपको फीड करना, ज्यादा डिटेल लर्निंग के लिए ऑब्वियसली आपको या तो मेरे फ्री चैनल सोर्सेज के थ्रू सीखना पड़ेगा या फिर आप डेफिनेटली एनरोल कर सकते हैं जहां पर आपको पूरी learning at a single place मिल जाएगी। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ऐसा डिटेल नेक्स्ट वीडियो आएगा Amazon affiliate का प्रोडक्ट की कैसे कंटेंट को लिखा जाना चाहिए जिससे Google आपकी साइट को इंपैक्ट करना है की बजाय एडवांटेज के साथ रैंक करें। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसा ही वीडियो हम आगे भी लाते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।